दोस्तो ये है Realme Pad Mini Tablet, एक budget range all-rounded tablet मैं कहना चाहूँगा, इसके उपर मैंने पहला वीडियो आपको चैनल पर दिया था 20 जनवरी 2023 को, और पिछले डेढ़ दो साल से मैं से यूज कर रहा हूँ, इस आने वाले जनवरी पे इसका 2 साल हो जाएगा, और 2 साल से ना ये काफी तग लगा रहा है, मेरा mail इसी पर registered है, इसके उपर मैंने चैनल पर आपको कुछ important वीडियो दिये थे, लाइक इसका unboxing review, 6 month review मैंने दिया था, इसके अंदर calling test करके दिखाया था, वीडियो call test करके दिखाया था, ऐसे बहुत सारे आपको helpful वीडियो बैने दिये थे, और भी बहुत सारी वीडियो इसके उपर दिये ना था, लेकिन बीच में मेरा थ्यान shift हो गया, और मैं कुछ और topics पर बनाने लगा, तो इसके वीडियो ना फिर रहे गए, एक budget range mini tablet है, इसके इंदर आपको 8.7 inches का display देखने को मिल जाता है, और काफी compact है, इसको चाहोगे न तो अपने jeans के pocket पे भी डाल सकते हो, काफी ultra slim आपको इसका body मिल जाता है, metallic body के साथ आता है, 7.6 mm thickness आपको मिलता है, light weight है, सिर्फ सिर्फ 372 grams का है, तो मैंने जो पचेस के आया है न, ये top of the line variant था उस time पे, दो variants आते थे, एक आता था आपका इसका 3GB RAM, 32GB storage, Wi-Fi के साथ सिर्फ, और एक आता और इस step के success के बाद, Realme ने एक साल पहले recently अभी इसका 6GB RAM, 128GB वाला variant भी launch किया है, जो काफी जादा वो भी बिक रहा है, लोगों को पसंद आ रहा है, जब मैंने इस tablet को purchase किया था, इसका price था 13,999 रूपए, यानि की 14,000 रूपए, और card discount SBI का लगा कर कि मुझे इसका price 12,000 रूपए पड़ा था, लेकिन अभी जैसे sale का season सुरू हो चुका है, flip card के big billion dates reveal हो गए है, Amazon पे भी आपके great India festival sale आ रहा है, और दोनों जगा पे deals reveal होते जा रहा है, और इस type के price पे अभी से ही huge drop देखने को मिल रहा है, ये जो मैंने 12,000 रूपए में लिया था, ये इसका price अगर आप HDFC bank के credit card से purchase करते हो, तो 1000 का odd discount मिल जाएगा, यानि कि आपको 8,999 रूपए में 4G VRAM, 64GB storage with 4G SIM card feature देखने को मिलने वाला है, इसके अदर आप dual 4G SIM card लगा सकते हो, या फिर 1 4G SIM card और 1 microSD card लगा सकते हो, अप टू 1 TV तक का, तो ये काफी जादा versatile option के साथ आपको मिल जाएगा, तो ये वीडियो ना end तक जरूर देखना क्योंकि आज मैं Realme Pad Mini Tablet का gaming review लेकर किया आया हो, इसके अंदर कुछ heavy games जैसे BGMI, Call of Duty, Free Fire, Asphalt, ऐसे games का आपको इस पर test करके दिखाऊंगा, अखिर आपको कितना battery drop होता है, क्या hitting होता है, नहीं होता है, क्या lag मिलता है, क इतने maximum graphics पे खेल पाते हैं, सब बताने वालों हम आज किस वीडियो पे, मेरा ना मेरी में शेनल पर पहली बार आए हो, तो फटार फट से सब्सक्राइब करो, चलो गाइस, इस वीडियो को शुरू करते हैं, तो पहले आप मेरे tablet का version देख लो, Unisoc T616 OctaCore processor वाला, 4GB RAM वाल variant है, तो यहाँ पे ना मैंने कुछ-कुछ games install करके रखे हुए हैं, लाइक मैं आप जब से पहले दिखाता हूँ, BGMI हमारा सबका favorite game, Free Fire Max, Call of Duty, Mortal Kombat, Hill Climb Racing, Subway Surfer और Asphalt 8, अब इतने सारे में आपको games quickly test करके दिखाता हूँ, तो यह मेरे पास एक infrared thermometer, इस से यहाँ पे temperature note कर लें 84.3 degree, bottom पे देखते है, 91.2 degree, अब back side से देखते है, top पे 84.7 degree, bottom पे 84.7 degree, back side पे ना दोनों पे सेम ही है, तो यहाँ पे volume करते है, full पे एकदम, full कर दिया हमेने, battery हाँ पे आप देख लो 99% battery, और यहाँ पे time होरे है, 12 बचके 25 मिनट, चलो BGMI को start करते है, तो BGMI start हो रहा है, मैं इस पे BGMI पेछले 2 सालों से काफी ज़़ा खेलता हूँ, बहुत ही मज़ा आता है, सबसे पहले चलेंगे settings पे, यहाँ पे चलेंगे graphics पे, तो देखो इसके इंदर आपको smooth पे high तक का setting मिल जाता है, और अगर आप HD setting पे खेलता हो, तो HD पे भी आपको high तक का setting मिलेगा maximum इस पे आपको ultra और extreme का option नहीं मिलता है, इस पे आप maximum HD high पे खेल सकते हो, तो यह हमारा maximum set तो यहाँ पे मैं लगाँगा पेलोड क्योंकि पेलोड मेरा favorite mode है, बहुत ही मज़ा आता है पेलोड खेलने में, अब इसके अंदर आपको जो performance मिलेगा ना, अब definitely आप इसके अंद करना है, enjoyment के लिए, तो यह आपको जादा अच्छा इस पे performance निकाल के देगा, तो देखो guys, यहाँ पे हमारा lobby स्टार्ट होने वाला है, और यहाँ पे आप देख सकते हो, colorful mode पे आसमान देख लो, लीचे का घास वास देख लो, काफी अच्छा आपको यहाँ पे फिलाल graphics द देखो हमारा यहाँ प्लेन देख सकते हो, प्लेन के उपर graphics देखो, sunlight देख सकते हो, bottom self shadows देखो, नीचे का map देख सकते हो, फुरा ही रेंगल का, तो graphics बहुत ही सही यहाँ पे render हो रहा है, आपको नहीं यहीं सही ना, नीचे का map बहुत ही clearly यहाँ पे visible हो रहा होगा, तो खे वाउ, सीधे चलेंगे tank पे, बहुत स्मूध यहाँ पे parachute भी deploy हुआ है, और यहाँ पे tank पे मैं उतर चुका हूँ, और bad year, देखो कितना स्मूध यहाँ पे performance मिल रहा है, और यहाँ पे high graphics पे देख सकते हो, नीचे का grass देख लो, tank आप color देख सकते हो, पुरा deep आपको color मिल ग्राफिक्स काफी सही मिल रहा है, अब यहाँ पे एक बंदा उतर है, इसको तो मारना बनता है, तो चलो करते हैं इसका पीछा, यह तो भाई, बौट ही लग रहा है, इसको मार देते हैं, तो बगल वाले घर पे बंदा है, और यह तीन नमबर मरेगा, क्योंकि उतर किया और यहाँ पे आप देख सकते हो, मेरे ड्रेस को देख सकते हो, काफी अच्छे तरीके ऐसे, यहाँ पे सब चीज रेंडर हो रहा है, अब मैं आपको ग्राफिक्स चेंज करके दिखाता हूँ, अगर ग्राफिक्स को करते हैं, यहाँ पे स्मूध और हाई पे, तो ग्राफि यहां पे मैं मर चुका हूँ, गेम अवर हो चुका है, 17 पे हम लोग आए, और यहां पे मैं आपको दिखाता हूँ, 94% बैटरी हो चुका है, यानि कि यहां पे 6% का अल्मोस्ट बैटरी ड्रॉप देखने को मिला, तो अगर आप एक मैच खलते होँ, रेंगल करना, इस पे जो आदे खंटे का अल्मोस्ट एक मैच होता है, तो एक मैच पे न सिर्फो सिर्फ आपका यहां पे 8% के राउंड बैटरी ड्रॉप होने वाला है, यहां पे मैंने आपको BGMI का पर्फोर्मेस दिखा दिया, काफी स् मिलता है, अब चलो Free Fire, यहां पे मैं आपको खेल के दिखाता हूँ, Free Fire Lovers के लिए, यह कैसा पर्फोर्मेस निकाल के देने वाला है, तो यहां पर यहां पर आपको ग्राफिक्स का न, अभी अल्टरा पर सेट है, इसको आप मैक्स पे भी रख सकते हो, तो मैक्स पे कर तो यहां पर कह रहा है, selecting higher graphics quality may cause the device to experience excessive heat or lagging more easily, तो यहां पर यह अल्टरा recommend कर रहा है, बट मैं आपको आपको दिखाता हूँ, कि आपको मैक्स ग्राफिक्स पे भी खेल सकते हो, high resolution को high पर रखेंगे, shadows को यहां पर on कर देंगे, अब चलो यहां पर game के एक बाद स्टार्ट क तो हो सकता है, मैं खराब खेलू, उसके लिए माफी चाऊंगा, लेकिन आप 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 देखो, movement, smoothness आपको काफी smooth मिल जा रहा है, देखो, प्लेयर्स को आप सामने से देख लो, सबके close को देख लो, यहां पर ग्राफिक्स को देख लो, काफी सही से यहां पर render हो पा रहा ह क्राउच भी यहां पर करेगा, तो क्राउच करने टाइम देखो, यहां पर कैसे क्राउच करता है, यह रहा, और यह रहा, jumping इस तरह के का आपको performance मिलने वाला है, free fire पे, और free fire पे भी काफी smooth आपको यहां पर performance मिलेगा, in fact आप maximum graphics पे high resolution पे भी खेल सकते हो, बहुत ही सही आप पर performance निकाल के यह दे देगा, अब call of duty यहां पर चलाते हैं, अब एक पर मैं आपको माइक को सामने रखके सुनाता हूँ स्काल्पूर्ट, देखो यार क्या amazing आपे graphics मिल रहा है, हलाकि इसको ना अपना low or medium setting पर खेल सकते हो, तो मैंने medium पर अरेडी कर रखा है, तरुमोर्ट है वो देखेल शुला नहीं Vid Reloading, Cover Me यह रखावी साइड शुषी लुष, इसका भी मुठा कर दो, मुठा मादये डोर्य। च्मर्ट कर फोत हो जानस में मेला सह है तो कि तो मेरा ड्रोन भी यहां पर तयार हो चुका है अब यह आपको ड्रोन से खेल के दिखाता हूं तो कियोग विजए पार्ड़ से घट आपक्या हैं यहा हैं यहाँ आपके तोड़ा दिया डबल किल हो गया यार तो परफॉमेंस काफी सही मिल रहा है इसके अंदर अभी चलो यहां पर आग से जला देते हैं इनको भूम देते हैं चोड़ा रोस्टेड चिकन मना देते हैं यहां पर गाइस कर अवाँ यहां वहां यहां अ जाआ जो अजड़ाव लो अवी मना भी याँ यहां यहां थुवब विड़्ड़ा यहां जू तूब यह नप्या आवड़्ड़ा यहां अभॉब इन काफी मसा रहा यार इसको COD खिलने में COD का performance यार काफी तगड़ा तो जीच चुके हैं हम लोग ये रहा और MVP बना हूँ शायद मैं ही जी हां यहाँ यहाँ पर दिखाऊँगा आपको ओडियोन ग्राफिक्स पर देख सकते हो ग्राफिक्स क्वालिटी यहाँ पर lower medium का option मिलता है और frame rate को मैंने आपे high पे कर रखा था तो काफी सही इस पर आपको COD का भी performance मिल जाएगा इस टैब पे अभी तक इसके अंदर कुछ पर वैसा lag और frame drops देखने को तो नहीं मिला हाँ अगर आप 2-3 घंटे लगातार game खेलते रहोगे जब यह थोड़ा heat हो जाएगा ना डूवल स्पीकर इसके अंदर काफी अच्छा आपको stereo output निकाल के देता है तो देखो यार graphics यार तो मैं हूँ चाहिए फूर्थ नंबर पर और यह थर्ड पोजिशन का चुका हूँ वाँ को सक्वाँ मैं हूँ रहां थकाहूँ आज दो च्टक्षिए एकने बेता चुपक्षिए एकने करने। कर दो कर दो कर दो एसफेल्ट 8 का भी परफॉर्मेंस काफी प्यारा विदाउट एनी लैग और इतना गेमिंग के बाद भी सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर देख सकते हो 11% का बेटली डॉप हुआ है 99 पर हमने शुरू किया था 10% बोलूँगा 89% अभी बस हुआ है और 12-25 से लेके यहाँ पर एक बजने वाले हैं यानि कि 35 मिनट से मैं आपको इस पेना गेमिंग टेस्ट करके दिखा रहा हूँ फिर यहाँ पर करते हैं मोटल कॉमबाइट, हिल क्राइमिंग यह सारे तो नॉर्मल गेम्स चलते ही हैं एक आपको मैं यहाँ पर नॉर्मल गेम्स खेल के दिखा देता हूँ सब्वे सर पर अगर आप एक जायरो प्लेयर हो ना तो इसके इंदर आपको जायरो स्कोप भी देखने को मिल जाता है लेकिन वो थोड़ा सा आपको आपने डिले देखने को मिलेगा सेटिंग्स पर चलेंगे एडवांस कंट्रोल पर जाएंगे यहाँ पर नीचे नीचे चलेंगे गाइस देखो यहाँ पर जायरो स्कोप का आपको अप्शन मिलता है इसको आप यहाँ पर आल्वेस ओन, स्कोप ओन और आफ रेक्स तो आल्वेस ओन करेंगे तो देखो यहाँ पे आपको जाइरो स्को भी देखेंगो मिलता है लेकिन थोड़ा सा आपको यहाँ पे जिट रही है लेगी आपको फील होता है उतना जद आपको इसका जाइरो स्मूथ फील नहीं होता है तो इसी वज़े से न मैं इस पर जाइरो on करके नहीं खेलता हूँ जाइरो off कर देते हैं बाकि आप देख सकता हूँ इस पर normal आपको यहाँ पर gameplay दिखाता हूँ ग्राफिक्स को वापस से hd high पर करेंगे अपलाई कर दिया मैंने और अब चलते हैं वापस तो देखो अब इसका अलगी मज़ा आ रहा है यार ग्राफिक्स का तो यहाँ पर इन्होंने मार दिया मुझे अब यहाँ पर इसके temperature को चेक करते हैं अब मैं इसे पकड़ रहा हूँ ना तो मुझे के back portion पर top side पर हलका से यहाँ पर heat feel हो रहा है तो चले इसके heat को यहाँ पर चेक कर लेते हैं तो top पर देखते हैं 99.6 degree Celsius और bottom पर 100.4 degree Celsius 99.6 degree Fahrenheit और 100.4 degree Fahrenheit 95.7 degree और bottom पर 92.3 degree तो अब बात करते हैं heating की ना तो यहाँ पर मैंने note करके रखा था यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा तो यहाँ मैंने before game after game note करके रखा था before game हमारा temperature फ्रेंट पर था 84.3 degree Fahrenheit और game के बाद हो चुका है 99.6 degree Fahrenheit यानि की 15 degree temperature आपको front side पर increase देखने को मिलेगा bottom पर था 91.2 degree 100.4 हो चुका है यानि की आपका यहाँ पर 89 degree के असपास इसके bottom पर front side पर आपके आप increase देखने को मिलेगा back side की बात करेंगे तो back side पर 84.7 था जो 95.7 हुआ है यानि की almost 11 degree Fahrenheit बढ़ चुका है और bottom पर आपको 84.7 से 92.3 यानि की 78 degree के असपास bottom पर यहाँ पर back side पर बढ़ा है लेकिन इतने दिर के gaming के बाद भी इसके अंदर performance पर वैसा कुछ आपको ड्रॉप देखने को नहीं मिला और इसके अंदर आपको बहुत smooth gaming performance निकाल के दे देता है तो अगर आपको अपने time pass के लिए enjoyment के लिए अगर आपको एक tab लेना था gaming के लिए तो आप realme pad mini को शौर से ले सकते हो और अगर आपको यूट्यूब पे वीडियोस बनाना है हैंड केम वहला जैसे कि अगर आपको यहाँ पे camera आप लगा दोगर आप game खेल के वीडियो बनाओगे तो भी आपके लिए बहुत सही choice होने वाला है काफी आपको decent performance निकाल के देगा हाँ screen recording करके आप साथी जाथ खिलोगे ना तो थोड़ा बहुत यहाँ पे आपको एक दो बार ना frame drops देखने को मिल सकता है अभी के टाइम पे नहीं आपको best budget gaming tablet मिलने वाला है हुआ के लिए आपको मिलने वाला है